आज हम बनाएँगे Butterscotch Crunch. इसे हम केक में, आइसक्रीम में या स्वीट्स में, चॉकलेट्स में यूज़ कर सकते हैं। देखिए, इसके लिए मैंने क्या क्या लिया है, मैंने गैस पे एक नॉन स्टिक पैन चढ़ा दिया है। अब हम इसमें डेढ़ सौ ग्राम चीनी डाल देंगे और अब हम इसे मेल्ट होने तक हिलाते हुए पकाएंगे। हम इसमें बिल्कुल भी पानी ऐड नहीं करेंगे। चीनी मेल्ट होना शुरू हो गई है। देखिए, चीनी मेल्ट हो चुकी है। अब हम गैस की आंच धीमी कर देंगे और इसमें दो स्लाइस Butter की डाल देंगे, जो छोटे वाली होती है ना, पाँच रुपए की आती हैं वो वाली। मैंने लगभग पच्चीस ग्राम Butter लिया है। Butter मेल्ट हो चुका है। अब हम इसमें nuts ऐड कर देंगे। मैंने बादाम को कूट के डाला है, आप कोई भी nuts अच्छे से कूट के इसमें डाल सकते हैं, जैसे कि काजू, पिस्ता, कुछ भी जो आपकी फेवरेट हो। देखिए, अब हम गैस बंद कर देंगे। बंद करने के बाद भी हम इसे थोड़ा सा हिलाते रहेंगे। अब हम इसको सेट होने के लिए किसी प्लेट में रख देंगे। क्रंच डालने से पहले हम प्लेट को अच्छे से ग्रीस कर लेंगे ताकि हमें इसे अलग करते हुए दिक्कत ना हो। आप चाहें तो इसे Butter पेपर या सिल्वर फॉइल पर भी सेट होने के लिए रख सकते हैं। उनसे हल्का सा टैप कर लेंगे। देखिए, Butterscotch Crunch सेट हो चुका है। अब हम इसे अलग कर लेंगे चाकू की सहायता से। बहुत ही इजीली रिमूव हो जाता है। देखिए, इन टुकड़ों को हम केक के डेकोरेशन में यूज़ कर सकते हैं या फिर हम इसे कूट के भी किसी भी तरह आप इन्हें यूज़ कर लें। अब हम इसे अच्छे से किसी लिफाफे में पैक करके और कपड़े में डाल के बेलन से अच्छे से इसे कूट लेंगे। देखिए, अब हम Butter पेपर हटा देंगे। ये हल्का सा मोटा है, आप चाहे तो इसे बारीक भी कूट सकते हैं। आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करें। Thank you.